दोस्तों, hindi ki bindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए कामायनी से महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो है मैं लेके आई हूँ। तो इससे पहले मैंने आप सभी को राम की शक्ति पूजा से जो महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर है वो करवाए थे और अंधा युग नाटक से भी जो प्रश्न उत्तर हैं वो भी करवाए थे। तो जो भी प्रीवियस ईयर के पेपर में जो प्रश्न आए हुए हैं उन प्रश्नों को भी जानना बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आजकल जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो प्रीवियस ईयर के पेपर से चल रहा है, क्योंकि देखिए हाल ही में आपकी नेट की परीक्षाएं जो है आने वाली है। सत्रह जून से जो है आपकी नेट की परीक्षाएं होने वाली है, फिर एमपी सेट भी पास में है। तो ऐसे में एक बार पुनरावृत्ति करना, रिवीजन करना भी बहुत ज़रूरी होता है। झारखंड पीजीटी की बात करूँ या फिर बाकी परीक्षाओं की बात करें तो ये टॉपिक जो ऐसा है जिस पर हर परीक्षा में प्रश्न आता ही है और पिछले वर्ष की परीक्षाओं के जो प्रश्न पत्र है कई बार वो रिपीट हो जाते हैं, इसलिए उन प्रश्न पत्रों को भी ज़रूरी है करना। और यहाँ मैं सारे ही प्रश्न जो है एक साथ संकलित करके लाई हूँ, जो टॉपिक वाइज आपके कि इन सब टॉपिक से कैसे प्रश्न आते हैं। तो ऐसे ही अलग-अलग टॉपिक से मैं प्रश्न लेकर आऊँगी। आप भी कमेंट करके बताइएगा कि अगला टॉपिक जो है किस कहानी, कविता या नाटक पर आधारित हो, जो प्रश्न मैं आप सभी के लिए लेकर आऊँ। चलिए आज कामायनी के प्रश्न उत्तर देखते हैं कि प्रीवियस ईयर के पेपर में कैसे प्रश्न इससे पूछे गए थे। प्रश्न है, कामायनी की यह कथा केवल एक फैंटेसी है। तो कामायनी के संदर्भ में ये कथन किसका है? तो ये कथन जो है गजानन माधव मुक्तिबोध का है और ये प्रश्न आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर 2020 में पूछा गया था। अगला प्रश्न है, हृदय की अनुकृति बाह्य उदार एक लंबी काया उन्मुक्त मधु पवन क्रीड़ित ज्यो शिशुसाल सुशोभित हो सौरभ संयुक्त। तो इसमें जो है निम्न जो दिया गया है उसमें क्या असंगत है? तो देखिए ये आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर में पूछा गया था। तो इन पंक्तियों में जो है हृदय की उदात्तता का वर्णन है, ये कथन सही है। देह हिस्ट्री का वर्णन है, क्योंकि देखिए एक लंबी काया, हृदय की अनुकृति तो हृदय की उदात्तता, एक लंबी काया तो देहिष्टि का वर्णन है। मादकता का वर्णन, अब यहाँ पे देखिए मधु पवन क्रीड़ित जो, तो क्रीड़ा करने की बात हो रही है तो उसमें मादकता की भी बात है। मनु का सौंदर्य वर्णन, अब इन पंक्तियों में जो है कहीं भी पढ़ने से ये नहीं ज्ञात होता कि मनु का सौंदर्य जो है वर्णन किया गया है। तो यहाँ पे हमारा जो उत्तर हो जाएगा असंगत कथन का वो ऑप्शन डी है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रस्तुत पंक्ति से कवि का आशय है कि श्रद्धा आंतरिक रूप से जितनी उदार भाव कोमल हृदय की थी, उसका बाह्य रूप भी वैसा ही था। मनु ने श्रद्धा को देखा तो उन्हें लगा कि वह फूलों से लदी हुई सौंदर्यमय लता के समान है। उसके अनुभव, उसने अनुभव किया कि जैसे चंद्रमा की शीतल चांदनी से लिपटा हुआ बादल का कोई टुकड़ा उसके सामने खड़ा है। तो यहाँ पर देखिए इन पंक्तियों का जो अर्थ है वो ये है, और यहाँ पे जो वर्णन है, जैसे यहाँ पे मनु का सौंदर्य वर्णन है, अगर यहाँ पे लिखा होता श्रद्धा का सौंदर्य वर्णन तो ये एक सही उत्तर होता, ये ऑप्शन सही होता अगर मनु की जगह यहाँ श्रद्धा होता। तो यहाँ पे श्रद्धा का वर्णन है ना कि मनु का, तो ये प्रश्न गलत है। चलिए अगला देखते हैं। और उस मुख पर वह मुस्कान, रक्त किसलय पर ले विश्राम, अरुण की एक किरण अम्लान, अधिक अलसाई हो अब अभिराम। तो इसमें जो है इस संदर्भ में अनुपयुक्त व्याख्या जो है कौन सी है? मुस्कान का बिंब परक अंकन, तो पहली पंक्ति है मुख पर वह मुस्कान, तो मुस्कान का वर्णन है। श्रद्धा का सौंदर्य वर्णन, अब किसके सौंदर्य का वर्णन है? श्रद्धा का, सही है। इस पद में हमें गेयता मिलती है, सही है। लेकिन अस्त चल अस्ताचलगामी सूर्य की एक किरण से जो है इसकी तुलना की गई है, तो ये कथन जो है वो गलत है। अब यहाँ पे मैं बता दूँ, देखिए उपयुक्त, तो यहाँ पर श्रद्धा के रूप सौंदर्य का वर्णन बड़े मार्मिक ढंग से किया है। इन पंक्तियों में कवि कहता है कि श्रद्धा के सुंदर मुख पर बिखरी हुई मुस्कान को देखकर ऐसा आभास होता है जैसे सूर्य की कोई अलसाई सी उज्जवल किरण लाल नवीन कोपल पर विश्राम कर रही हो। तो यहाँ इन पंक्तियों का जो मुख्य अर्थ होता है, तो यहाँ पे अस्ताचलगामी सूर्य की एक किरण से तुलना नहीं की गई है, बल्कि यहाँ पे कहा गया है कि सूर्य की कोई अलसाई सी उज्जवल किरण लाल नवीन कोपल पर जो है विश्राम कर रही है। इन पंक्तियों का ये अर्थ है। तो यहाँ ये ऑप्शन, ये उत्तर जो है सही हो जाएगा। ये आरपीएससी में पूछा गया है। अब यहाँ पे आ, आगे प्रश्न हम लेते हैं। तो पुरातनता का यह निर्मोक सहन करती ना प्रकृति पल एक। यहाँ निर्मोक, अब देखिए शब्द अर्थ भी आपको पता होना चाहिए पंक्तियों के, ये मैंने आपको बता रखा है कि शब्द अर्थ भी पूछ लेते हैं। तो यहाँ निर्मोक से क्या तात्पर्य है? सांप के शरीर पर लिपटी केंचुली, तो यहाँ जो निर्मोक से अभिप्राय है वो यही है, सांप के शरीर में लिपटी केचुली।
ठीक है, आगे प्रश्न लेते हैं। एक दिन सहसा सिंधु अपार लगा टकराने नगतल शुब्ध, अकेला यह जीवन निरूपाय आज तक घूम रहा था विश्रब्ध। तो कामायनी के उद्धृत, कामायनी से उद्धृत इन पंक्तियों में कौन सा कथन सही है? अब ये कथन जो है किस सर्ग से लिया गया है और किसने जो है ये कथन कहा? अब ये पेपर जो है आरपीएससी में पूछा गया है। तो ये जो ऊपर पंक्ति है एक दिन सहसा सिंधु अपार, श्रद्धा सर्ग से है और मनु को श्रद्धा का प्रत्युत्तर जो है इसमें दिया गया है। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। हृदय की अनुकृति बाह्य उदार एक लंबा काया उन्मुक्त, ये पंक्तियां जो है किसके प्रति कही गई है? ये यूपीपीएससी जीडीसी में पूछा गया है और ये जो वर्णन है ये श्रद्धा के लिए कहा गया है। हृदय की अनुकृति बाह्य उदार, कि हृदय जो है उसका कोमल है और बाहर से भी वो उदार दिखती है, तो ये श्रद्धा के संबंध में ये बातें कही गई है। अगला है महाकाव्य कामायनी में निहित दर्शन। ये देखिए यूकेपीएससी में भी पूछा गया है और आरपीएससी में भी ये प्रश्न पूछा गया है। तो कामायनी में जो दर्शन है वो है प्रतिभिज्ञा दर्शन। आगे देखते हैं। यदि श्रद्धा और मनु अर्थात मनन के सहयोग से मानवता का विकास रूपक है तो भी बड़ा ही भावमय और श्लाघ्य है। तो कामायनी की कथा दृष्टि के विषय में यह विचार किसका है? तो कामायनी के संबंध में विद्वानों के जो कथन है उनको बहुत अच्छे से पढ़िए। ये प्रश्न आरपीएससी में पूछा गया है और ये कहने वाले हैं जयशंकर प्रसाद स्वयं। अगला है नयनों की नीलम की घाटी जिस रस घन से छा जाती हो, वह कौंध की जिससे अंतर की शीतलता ठंडक पाती हो। तो ये जो है कामायनी के किस सर्ग से ली गई है? तो कामायनी में जो है पंक्तियों को के, को जो है सर्गों से भी प्रश्न पूछ लेते हैं। तो ये प्रश्न जो है लज्जा सर्ग से आया हुआ है, ये यूपी पीजीटी में पूछा गया है। तो आपकी आगामी ये सारी परीक्षाएं हैं आने वाली, तो ये सारे ही प्रश्न आपके लिए उतने ही महत्वपूर्ण हैं क्योंकि हर परीक्षा में ऐसे प्रश्न आए हुए हैं और आगामी ये सारी परीक्षाएं आने वाली हैं। अगला है प्रसाद जी की कामायनी में पात्र प्रतीकों के निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा गलत है? तो प्रतीक के रूप में देखिए इसमें कौन सा गलत है। श्रद्धा हृदय का प्रतीक है, सही है। ईड़ा बुद्धि का प्रतीक है, ये भी सही है। मनु मन का प्रतीक है, ये सही है। ये डीएसएसबी टीजीटी में पूछा गया है। अब आनंद के प्रतीक की बात वृषभ को कही गई है, तो ये तो है ही नहीं उसमें, तो ये जोड़ा जो है गलत है, हमारा उत्तर यही हो जाएगा।
आगे प्रश्न लेते हैं। यहाँ प्रतीक आप देख सकते हैं, मनु मन का है, श्रद्धा हृदय का, ईड़ा बुद्धि का और कुमार जो है वो मानव का प्रतीक है। अगला प्रश्न है, कामायनी का नौवां सर्ग कौन सा है? तो कामायनी से संबंधित इस प्रकार के प्रश्न भी जो है पूछे जाते हैं। सर्गों के बारे में पूछ लेंगे, कोई भी एक सर्ग उठा के ये कौन सा है। और ये प्रश्न देखिए uphsc assistant professor में पूछा गया था, डीएसएसबी पीजीटी में पूछा गया था और आरपीएससी में भी पूछा गया था। तो ये प्रश्न जो है इन तीनों ही परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। तो आप ये देख सकते हैं कि प्रीवियस ईयर के पेपर करने का कितना फ़ायदा होता है। तो ये जो है ईड़ा सर्ग से लिया गया है। ईड़ा जो है इसका नौवां सर्ग है। यहाँ पे आप सर्ग देख सकते हैं, इसमें कुल सर्गों की संख्या पंद्रह है। सबसे पहले चिंता, फिर आशा, फिर श्रद्धा, फिर काम, वासना, लज्जा, कर्म, ईर्ष्या, ईड़ा, स्वप्न, संघर्ष, निर्वेद, दर्शन, रहस्य और आनंद। ये पंद्रह सर्ग है, इनको क्रम से लगाना भी पूछते हैं। तो इन प्रश्नों को देख लीजिएगा और इनके क्रम जरूर याद करके जाइएगा। अगला प्रश्न है, प्रसादकृत कामायनी महाकाव्य से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? तो कामायनी के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है और ये राजस्थान कॉलेज लेक्चरर में पूछा गया है। इसकी कथा सोलह सर्गों में विभक्त है। पहली ही लाइन से आपने देख लिया कि यही कथन क्या है, गलत है, क्योंकि इसमें सर्गों की संख्या कितनी है, पंद्रह है। सर्गों का नामकरण चिंता, श्रद्धा आदि मनोविकारों के नाम पर हुआ है, ये कथन सही है। इसमें कर्म का संदेश और वैराग्य मत का खंडन है, सही है। सूक्ष्म मनोविकारों को मूर्त रूप देते हुए प्रसाद ने यथार्थ, सजीव और अद्वितीय चित्रण किया, ये भी कथन सही है। तो हमारा जो है ऑप्शन एक जो पहला था वही इसमें गलत है, वही कथन इसमें गलत है। अगला है, ज्ञान भिन्न कुछ क्रिया भिन्न है, इच्छा क्यों पूरी हो मन की, एक दूसरे से न मिल सके यह विडंबना है जीवन की। तो ये कथन जो है कामायनी के किस सर्ग से ली गई है? तो ये कामायनी के रहस्य सर्ग से ली गई है और ये जीडीसी प्रवक्ता में पूछा गया है। आगे प्रश्न लेते हैं, दुख की पिछली रजनी बीच विकसता सुख का नवल प्रभात। तो ये काव्य पंक्ति जो है किस कृति से ली गई है? तो ये कामायनी से ली गई है। ये प्रश्न जो है जीआईसी प्रवक्ता में आ चुका है। चलिए आगे और प्रश्नों को लेते हैं। कामायनी में मनु ने श्रद्धा को क्या कहकर संबोधित किया है? ये प्रश्न जो है छत्तीसगढ़ असिस्टेंट प्रोफेसर में आ चुका है। तो कामायनी में मनु ने श्रद्धा को क्या कहकर संबोधित किया है?
तो इसमें जो सही उत्तर होगा वो होगा हृदय की अनुकृति। ये छत्तीसगढ़ असिस्टेंट प्रोफेसर में पूछा गया है। अगला है, कामायनी में प्रारंभ से लेकर वासना तक सर्गों का सही क्रम क्या है? ये प्रश्न छत्तीसगढ़ असिस्टेंट प्रोफेसर में पूछा गया और यूपी नेट में भी पूछा जा चुका है। ये ugcnet में भी पूछा गया है। इसका जो क्रम है वो है चिंता, आशा, श्रद्धा, काम, वासना। ये इसका सही अनुक्रम होगा। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। कामायनी में श्रद्धा किस गोत्र की है? ये छत्तीसगढ़ असिस्टेंट प्रोफेसर में आ चुका है। तो जो आ, कामायनी में श्रद्धा है वो किस गोत्र की है? काम गोत्र की है। अगला है काम गोत्र यानी कि जो आ, कामदेव है उनकी पुत्री, इसलिए काम गोत्रजा उसको कहा गया है। कामायनी में कौन सा सर्ग नहीं है? तो यहाँ कुछ सर्गों के नाम दिए गए हैं और उसमें से कौन सा सर्ग जो है उसमें नहीं है। तो देखिए डीएसएसबी पीजीटी में पूछा गया है। तो देखिए श्रद्धा भी है, चिंता भी है, आनंद भी है, लेकिन लोभ नाम का कोई भी सर्ग इसमें नहीं है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। अगला है कामायनी में कुल कितने सर्ग है? ये प्रश्न देखिए डीएसएसबी पीजीटी में आ चुका है 2018 में। उसके बाद एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर में भी आ चुका है, फिर यूपी टीजीटी में भी आ चुका है। तो कामायनी में जो सर्गों की संख्या है वो है पंद्रह। आगे प्रश्न देखते हैं। चंचल किशोर सुंदरता की मैं करती रहती रखवाली, मैं वह हल्की सी मसलन हूँ जो बनती कानों की लाली। तो यहाँ इस काव्यांश में जो है किसका वर्णन किया गया है? तो इन पंक्तियों, ये प्रश्न पहले राजस्थान असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा में पूछा गया है और ये कथन जो है लज्जा का जो है इसमें वर्णन किया है। लज्जा सर्ग से ये कथन लिया गया है और लज्जा का वर्णन इसमें है। अगला है, ओ जीवन की मरु मरीचिका कायरता के अलस विषाद। तो इन पंक्तियों में किस भाव का उद्बोधन हुआ है? तो किस भाव का उद्बोधन हुआ है? तो यहाँ पे चिंता जो है उसका उद्बोधन हुआ है, चिंता भाव का उद्बोधन हुआ है। ये भी राजस्थान के परीक्षा में पूछा गया है। अगला है, उज्जवल वरदान चेतना का सौंदर्य जिसे सब कहते हैं, जिससे अनंत अभिलाषा के सपने सब जगते रहते हैं। तो ये जो पंक्तियां हैं कामायनी के किस सर्ग से ली गई है? ये प्रश्न भी आरपीएससी में पूछा गया है और ये जो है पंक्तियां उज्जवल वरदान चेतना का ये लज्जा सर्ग से ली गई है। चलिए आगे प्रश्न को देखते हैं।
कामायनी की प्रमुख पात्र ईड़ा किसका प्रतीकार्थ है? तो ईड़ा जो है किसका प्रतीक है? बुद्धि का। और ये प्रश्न डीएसएसबी पीजीटी में पूछा गया है। आगे प्रश्न है, यह कथन किसका है? कामायनी का महाकाव्यत्व असंदिग्ध है। तो ये डीएसएसबी पीजीटी में आ चुका है और ये डॉक्टर नगेंद्र का कथन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पंक्तियां कामायनी के किस सर्ग की है? नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पगतल में, पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। ये प्रश्न डीएसएसबी पीजीटी में पूछा गया है। तो ये प्रश्न देखिए, अब नारी तुम केवल श्रद्धा हो, ये किस सर्ग से है? लज्जा सर्ग से है। आगे प्रश्न है, कामायनी में किस दर्शन की अभिव्यक्ति होती है? तो कामायनी में जो है शैव दर्शन की अभिव्यक्ति मिलती है। अगला प्रश्न है, यह कथन किसका है? वस्तु विन्यास की दृष्टि से कामायनी को दुखांत रचना मान लेने में कोई आपत्ति नहीं। ये प्रश्न जो है डीएसएसबी पीजीटी में पूछा गया है और ये कथन है पंडित नंद दुलारे वाजपेयी का। तो आप देख रहे होंगे कि जितना कामायनी के बारे में लेखकों ने कहा है उन वो सारे ही कथन जो है लगभग पूछे ही गए हैं, अलग अलग कथन अलग अलग पेपर में पूछे गए हैं। अगला प्रश्न है, श्रद्धा नामक पात्र किस महाकाव्य में है? तो श्रद्धा नामक जो पात्र है वो कामायनी में है। अगला है, कामायनी के प्रमुख पात्र कौन है? तो यहाँ देखिए कुछ पात्रों के नाम दिए गए हैं। अब आप ये बताइए राम पात्र किसमें है? वो आपको कामायनी में तो नहीं मिलेगा। कामायनी का प्रमुख पात्र कौन है? मनु है, श्रद्धा और मनु है। यही प्रश्न यूपी पीजीटी में पूछा गया है। तो कामायनी का प्रमुख पात्र मनु है, लेकिन यहाँ जिस ऑप्शन में देखिए राम पात्र रामचरितमानस का है, कृष्ण सुरसागर का, रतन सेन पद्मावत का है। तो चलिए अब आगे देखते हैं, श्रद्धा को कामायनी क्यों कहा गया है? अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि क्यों कहा गया है। श्रद्धा में काम वासना की भावना अधिक थी इसलिए उसे कामायनी कहा गया है, गलत। श्रद्धा कामगोत्र की बालिका थी इसलिए श्रद्धा नाम के साथ उसे कामायनी भी कहा जाता है, ये कथन सही है। आगे देखिए, श्रद्धा कमनीय अत्यधिक थी इसलिए उसे कामायनी कहा गया, गलत है। श्रद्धा में कामनाओं की अधिकता थी इसलिए उसे कामायनी कहा गया, ये भी कथन गलत है। तो हमारा उत्तर बी हो जाएगा क्योंकि वो कामगोत्र की बालिका थी। ये छत्तीसगढ़ असिस्टेंट प्रोफेसर में पूछा गया है।
अगला देखिए, इसी से संबंधित प्रश्न है, क्योंकि जब आपने कामायनी पढ़ा है तो उसमें जल प्लावन की घटना जो है इसका उल्लेख मिलता है। तो यहाँ प्रश्न उसी से संबंधित जो है छत्तीसगढ़ असिस्टेंट प्रोफेसर में पूछा गया था कि भारतीय इतिहास में जल प्लावन की घटना का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है। तो ये जो उल्लेख है वो सबसे पहले मिलता है शतपथ ब्राह्मण के आठवें अध्याय में। क्योंकि हम इसमें जल प्लावन की घटना पढ़ रहे हैं तो उससे संबंधित प्रश्न भी इसमें पूछा गया है। आगे प्रश्न है, श्रद्धा और ईड़ा से संबंधित मुक्तिबोध के सही कथन कौन से हैं? तो मुक्तिबोध द्वारा श्रद्धा और ईड़ा के संबंध में क्या कथन कहा गया है? ईड़ा का व्यक्तित्व सामाजिक सार्वजनिक महत्व से विन्यत है, सही है। श्रद्धा के पास कोई अपना सार्वजनिक जीवन नहीं है, ये कथन भी सही है। ईड़ा बुद्धिवाद का प्रतीक है। श्रद्धा में आत्मबद्ध भावुकता का अभाव है। तो यहाँ पर जो ईड़ा के संबंध में जो दोनों कथन है, ये दोनों कथन जो है सही है, यानी कि ए और बी जो है इसका ऑप्शन वो सही है, बाकी ये दोनों सही नहीं है। तो ऑप्शन बी है इसका। ये ugcnet में पूछा गया है ये प्रश्न। आगे प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार जयशंकर प्रसाद की रचनाओं का सही अनुक्रम क्या है? क्योंकि आप जयशंकर प्रसाद को यहाँ पढ़ रहे हैं, कामायनी उनकी रचना पढ़ रहे हैं, तो आपको जयशंकर प्रसाद की रचनाओं का अनुक्रम भी याद रखना है। ये प्रश्न ugcnet में पूछा गया है। तो इनका अनुक्रम है सबसे पहले प्रेम पथिक, फिर आंसू, फिर लहर और फिर कामायनी। यहाँ आप प्रकाशन वर्ष के साथ देखिए, प्रेम पथिक 1914 ईस्वी, आंसू 1925 ईस्वी, लहर 1933 ईस्वी, कामायनी 1935 ईस्वी। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं, कामायनी के संदर्भ में असत्य कथन को चिन्हित करिए। तो कामायनी के संदर्भ में असत्य कथन कौन सा है? और ये हायर एजुकेशन एग्जाम में पूछा गया है। यह कृति अभेद मूलक अद्वैतवाद शंखनाद करती है, ये सही है। यह नारी सृष्टि के लिए संजीवनी है, ये भी सही है। इस कृति में मानवीय संवेगों का उदात्तीकरण नहीं है, कथन गलत है। यह शाश्वत जीवन और मानुष कल्याण का काव्य है, तो ये कथन भी सही है। तो यहाँ हमारा ऑप्शन सी जो है इसका उत्तर है, गलत है वो। आगे प्रश्न देखते हैं, कामायनी किसकी पुत्री थी? ये प्रश्न यूपीपीएससी में पूछा गया है। तो कामायनी जो है काम की पुत्री थी। कामायनी को छायावाद का उपनिषद किसने कहा है? तो ये कहने वाले हैं शांति प्रिय द्विवेदी और ये यूपीपीएससी में पूछा गया है। आगे प्रश्न है, नारी तुम केवल श्रद्धा हो पंक्ति किस रचनाकार की है, किस रचना में है? तो ये कामायनी में है।
आगे प्रश्न देखिए, जयशंकर प्रसाद की काव्य कृतियों को उनके क्रम से लगाना है। तो सबसे पहले कानन कुसुम है, फिर झरना है, फिर आंसू है और फिर लहर है। और ये ugcnet में पूछा गया है 2016 में। तो यहाँ इनकी काव्य कृतियों का अनुक्रम देख सकते हैं। उर्वशी 1909 ईस्वी, वन मिलन 1909 ईस्वी, प्रेम राज्य 1909 ईस्वी, अयोध्या का उद्धार 1910 ईस्वी, शोकोच्छ्वास 1910 ईस्वी, बब्रुवाहन 1911, कानन कुसुम 1913, प्रेम पथिक 1914, महाराणा का प्रताप 1914, चित्राधार 1918, झरना 1918, आंसू 1925, लहर 1933, कामायनी 1935। तो ये इनकी रचनाओं का क्रम है। आगे प्रश्न हम देखते हैं, काम मंगल से मंडित श्रेय सर्ग इच्छा का है परिणाम, तिरस्कृत कर उसको तुम भूल बनाते हो असफल भवदाम। तो ये कामायनी के किस सर्ग से ली गई है? तो ये कामायनी के श्रद्धा सर्ग से ली गई है और ये ugcnet में पूछा गया है। अगला प्रश्न है, कामायनी की रचना के बाद उस धारा का कोई और श्रेष्ठ महाकाव्य फिर क्यों नहीं रचा गया? क्योंकि अब क्यों नहीं रचा गया? जयशंकर प्रसाद जी नहीं चाहते थे, ये कथन गलत है। उस कोटि की रचना का शीर्ष शिखर कामायनी हो चुकी थी, ये कथन सही है। अन्य कविगण प्रसाद के शिल्प कौशल के आगे हार मान चुके थे, ये कथन गलत है। कठिनाई का सामना करना कोई नहीं चाहता, ये कथन गलत है। तो ये जो है कामायनी जो है उच्च शिखर को प्राप्त कर चुकी थी, तो इसलिए कोई और कैसे प्राप्त करता। ये पेपर जो है यूपीपीएससी में ये प्रश्न पूछा गया था। चलिए आगे प्रश्न है, यदि श्रद्धा और मनु अर्थात मनन के सहयोग से मानवता का विकास रूपक है तो भी बड़ा भावमय और श्लाघ्य है। ये कथन किसका है? तो ये यूपीपीएससी में पूछा गया है और ये कथन स्वयं जयशंकर प्रसाद का है। आगे प्रश्न है, कर रही लीला में आनंद, महाचीती सजग हुई व्यक्त, विश्व का उन्मीलन अभिराम, इसी में सब होते अनुरक्त। तो ये पंक्तियां कामायनी के किस सर्ग से ली गई है और ये प्रश्न जो है झारखंड पीजीटी में पूछा गया है। तो यहाँ पंक्ति है कर रही लीला में आनंद, तो ये प्रश्न जो है इसका उत्तर है श्रद्धा सर्ग से ये पंक्तियाँ ली गई है, झारखंड पीजीटी का प्रश्न है। आगे प्रश्न लेते हैं, मनु, श्रद्धा और ईड़ा इत्यादि अपना ऐतिहासिक अस्तित्व रखते हुए सांकेतिक अर्थ की भी अभिव्यक्ति करे तो मुझे कोई आपत्ति नहीं, यह कथन किसका है? तो ये कथन स्वयं जयशंकर प्रसाद का है। आगे प्रश्न है, नील परिधान बीच सुकुमार, खुल रहा मृदुल अधखुला अंग, खिला हो ज्यों बिजली का फूल, मेघ बन बीच गुलाबी रंग। तो ये प्रसाद ने इन पंक्तियों में किसके सौंदर्य का यहाँ वर्णन किया गया है? तो यहाँ पे उन्होंने श्रद्धा के सौंदर्य का वर्णन किया है। झारखंड पीजीटी में ये प्रश्न आया हुआ है। आगे प्रश्न है, कामायनी के प्रथम सर्ग का शीर्षक क्या है? तो कामायनी में जो पंद्रह सर्ग आप पढ़ते हैं तो सबसे पहला सर्ग कौन सा है? तो इसमें पहला सर्ग इसका चिंता है। ये प्रश्न झारखंड पीजीटी में और केवीएस पीजीटी में भी पूछा जा चुका है। आगे प्रश्न है, कामायनी महाकाव्य में रहस्य के बाद कौन सा सर्ग आता है? तो जरूरी नहीं कि आपको यहाँ पे सर्ग इस डायरेक्ट पूछते कि नौवां सर्ग कौन सा है, दसवां सर्ग कौन सा है। इसमें आपको ये भी पूछ सकते हैं कि इस सर्ग के पहले कौन सा आता है और बाद में कौन सा आता है। तो रहस्य के बाद जो है आनंद सर्ग आता है और रहस्य जो है इसका चौदहवां सर्ग है और आनंद जो है इसका पंद्रहवां सर्ग है। अगला है, कामायनी का मूल दर्शन क्या है? तो वो है प्रतिभिज्ञा दर्शन और ये झारखंड पीजीटी में पूछा गया है। तो ये सारे प्रश्न थे जो प्रीवियस ईयर के पेपर में आए हुए थे। मैंने आप सभी को डेट वाइज बताए हुए हैं कि कौन से पेपर में क्या प्रश्न आया हुआ है। तो कोई भी जानकारी, कोई भी वीडियो संबंधित जानकारी चाहिए या कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट ज़रूर करिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। धन्यवाद।